हेलो दोस्तों, welcome to our channel medical ka Gyan। दोस्तों आज हम बात करेंगे bsc nursing second year में genetics के टॉपिक genetic testing के बारे में। तो genetic testing क्या होता है, देखो डेफिनेशन क्या है इसकी। The analysis of human DNA, RNA, chromosomes, protein and certain metabolites in order to detect heritable disease related genotype, mutation, phenotypes और कैरियोटाइप्स फॉर क्लिनिकल पर्पसेस। तो genetic testing में क्या होता है, किसी भी क्लिनिकल पर्पस के लिए ह्यूमन के डीएनए, आरएनए, क्रोमोसोम्स, प्रोटीन और कुछ मेटाबोलाइट्स का एनालिसिस किया जाता है ताकि किसी भी हेरिटेबल डिजीज़ का पता लगाया जा सके जो कि जीनोटाइप, म्यूटेशन, फिनोटाइप या फिर कैरियोटाइप से रिलेटेड है। अगर मैं आसान भाषा में बताऊं तो genetic testing क्या होती है, तो ऐसी testing जिसमें क्या होता है किसी भी ह्यूमन के डीएनए, आरएनए, क्रोमोसोम्स का क्या होता है, क्रोमोसोम्स को देखा जाता है ताकि किसी भी हेरिटेबल डिजीज़ का पता लगाया जा सके जो कि किससे रिलेटेड है, तो वो है रिलेटेड फिनोटाइप से, जीनोटाइप से या फिर कैरियोटाइप से रिलेटेड है। ठीक है, अब ये सारी चीज़ें क्यों की जाती हैं, यानी जो genetic testing है वो क्यों की जाती है, तो वो कुछ क्लिनिकल पर्पसेस के लिए की जाती है और वो पर्पज़ है डिजीज़ को पहले ही पता लगा लेना, जो भी डिजीज़ के कैरियर हैं यानी डिजीज़ को एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ले जाने वाले उनका पता लगाना, क्लिनिकल डायग्नोसिस करना। Next point is genetic testing identifies changes in chromosomes, genes और प्रोटीन्स। यानी जो genetic testing है वो क्या करती है, क्रोमोसोम्स में, जीन्स में या फिर प्रोटीन्स में क्या करती है, चेंजेस का पता लगाती है, चेंजेस को आइडेंटिफाई करती है। Next point is most of the time testing is used to find changes that are associated with inherited disorders. यानी ज़्यादातर testing का यूज़ जो होता है वो क्यों होता है, तो वो होता है इसलिए ताकि क्या हो, कोई भी इनहेरिटेड डिसऑर्डर है, ठीक है, तो उसकी वजह से क्या क्या चेंजेस आए हैं उसके जीन्स में या उसकी बॉडी में, ठीक है, उसको, उसके लिए हम क्या करते हैं, genetic testing का यूज़ करते हैं। Next point is the result of a genetic test can confirm और rule out a suspected genetic condition और help determine a person chance of developing और passing on a genetic disorder. यानी जो भी जेनेटिक टेस्ट है उसमें क्या होता है कि वो कंफर्म करता है किसी भी जेनेटिक, जो भी सस्पेक्टेड जेनेटिक कंडीशन होती है उसको क्या करता है, कंफर्म करने के लिए यूज़ किया जाता है। और क्या करता है, कोई भी अगर पर्सन है जिसको क्या हुआ है, जेनेटिक डिसऑर्डर होने वाला है या फिर उसमें पास हुआ है, तो उसको भी पता लगाने के लिए, ठीक है, डिटरमाइन करने के लिए उसका यूज़, genetic testing का यूज़ किया जाता है। Next point is genetic tests are performed on a sample of blood, hair, skin, amniotic fluid और अदर टिश्यूज। यानी जो जेनेटिक टेस्ट होता है वो कैसे परफॉर्म किया जाता है, तो किसी का भी ब्लड सैंपल लेकर के किया जा सकता है, ठीक है, हेयर सैंपल या एमनियोटिक फ्लूइड का या फिर किसी भी अदर बॉडी टिश्यू का सैंपल लेकर किया जा सकता है। The sample is sent to a laboratory where the technician looks for a specific changes in chromosomes. अब जो भी सैंपल लिया गया है, यानी जो भी पेशेंट से सैंपल लिया गया है, उस सैंपल को लेबोरेटरी में भेजा जाता है, जहां पर जो टेक्नीशियन होता है वो क्या करता है, क्रोमोसोम्स में चेंजेस का पता लगाता है या फिर चेंजेस को देखता है। Next point is some genetic tests are diagnostic while other are predictive और inform individual of an increased risk of acquiring a disease और कंडीशन। यानी कुछ जेनेटिक टेस्ट ऐसे होते हैं जिनमें क्या होता है, जेनेटिक टेस्ट में डायग्नोस किया जाता है, जबकि कुछ ऐसे होते हैं जिनमें क्या होता है, प्रेडिक्ट किया जाता है, ठीक है, ताकि ये बीमारी किसी को हो सकती है या फिर इन्फॉर्म किया जाता है किसी भी इंडिविजुअल को, ठीक है, जो कि क्या हो रहा है, जिसको कोई बीमारी होने वाली है या फिर उसमें रिस्क बढ़ रहे हैं उस बीमारी के होने के, ठीक है। Next point is a positive genetic test may indicate that the asymptomatic individual will develop a genetic condition. यानी अगर जेनेटिक टेस्ट में किसी को पॉजिटिव रिजल्ट आ जाता है तो कह सकते हैं कि जो वो पर्सन है वो क्या है, जेनेटिक डिसऑर्डर का शिकार होने वाला है या फिर उसमें क्या है, कोई भी रिस्क है जेनेटिक डिसऑर्डर होने का। Next point is a negative test result cannot guarantee the disease or its development in a future, often because environmental influences cannot be measured or controlled. यानी अगर किसी पर्सन का नेगेटिव टेस्ट आता है रिजल्ट में तो उसको हम गारंटी नहीं दे सकते कि उस पर्सन को कोई भी फ्यूचर में ऐसी बीमारी या फिर ऐसी जेनेटिक कंडीशन नहीं हो सकती है, क्योंकि क्या करते हैं, जो भी जेनेटिक टेस्ट है वो किसी भी एनवायरमेंटल फैक्टर को ना ही कंट्रोल कर पाता है और ना ही मेजर कर पाता है। Next point is Also, the genetic test may have only been able to detect the most common gene mutation and not all the disease producing gene alteration are available for inclusion in clinical testing. यानी जो भी जेनेटिक टेस्ट होता है उसमें मोस्ट कॉमनली जो अल्ट्रेशन होते हैं जीन्स में उनका ही पता लगाया जा सकता है। सभी जीन अल्ट्रेशन का जिसकी वजह से डिजीज कंडीशन होती है उनका पता नहीं लगाया जा सकता। Next point is clients may find out through testing that they are a carrier and they have unknowingly passed the altered disease producing gene on to their children. यानी genetic testing से किसी भी पर्सन को ये पता लग सकता है कि वो एक कैरियर है, ठीक है, उसमें कोई डिजीज़ है जिसका, जिसके कारण क्या हो सकता है वो अपने चिल्ड्रन में भी वो डिजीज़ पहुंचा सकता है, ठीक है, तो उसको ये पता लग सकता है कि वो क्या है, एक कैरियर है, वो अपने चिल्ड्रन में भी ये बीमारी पहुंचा सकता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं पर्पस ऑफ genetic testing के बारे में। तो genetic test can provide information about a person's genes and chromosomes from conception throughout the life. यानी जो जेनेटिक टेस्ट है वो क्या कर सकता है, किसी भी पर्सन को उसके जीन्स या क्रोमोसोम्स के बारे में क्या कर सकता है, इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा सकता है उसकी पूरी लाइफ तक, ठीक है। Next point is basically genetic testing may be used for clinical management, ठीक है, यानी जो भी genetic testing होती है वो क्यों यूज़ होती है, तो क्लिनिकल मैनेजमेंट के लिए यूज़ होती है, ठीक है। Next point is finding possible genetic disease in unborn babies. यानी genetic testing के माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, किसी भी अनबॉर्न बेबी में क्या कर सकते हैं, हम जेनेटिक डिजीज़ को फाइंड कर सकते हैं। Next point is finding out if people carry a gene for a disease and might pass it on to their children. हम क्या कर सकते हैं, ऐसे, ऐसे पीपल का, ऐसे लोगों का पता लगा सकते हैं जो क्या कर सकते हैं, जो अपनी डिजीज़ को अपने बच्चों में पास करा सकते हैं, यानी जेनेटिक या फिर, अ, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में पास करा सकते हैं, ठीक है। ऐसे, ऐसे व्यक्ति को हम क्या कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। Next point is screening embryo for disease. यानी हम क्या कर सकते हैं, किसी भी, अ, एम्ब्रायो को क्या कर सकते हैं, उसके डिजीज़ के लिए स्क्रीनिंग कर सकते हैं, स्क्रीनिंग टेस्ट उसका कर सकते हैं। Next point is testing for genetic disease in adult before they cause symptoms. हम क्या कर सकते हैं, किसी भी एडल्ट में डिजीज़ आने के या जेनेटिक डिजीज़ के सिम्टम्स आने से पहले हम उसका टेस्ट करा सकते हैं। Confirming a diagnosis in a person who has disease symptoms, यानी अगर किसी पर्सन में डिजीज सिम्टम्स हैं, ठीक है, जो जेनेटिक डिजीज है उसके सिम्टम्स आ रहे हैं, तो हम क्या कर सकते हैं, उसको डायग्नोसिस कर सकते हैं और उसको कंफर्म करा सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ genetic testing के बारे में। Point is the nurse should understand that genetic testing can be classified into two categories, example screening and diagnostic. यानी एक नर्स को समझना चाहिए कि जो भी genetic testing होती है उसको दो कैटेगरीज में क्लासीफाई किया जा सकता है, पहला है स्क्रीनिंग और दूसरा है डायग्नोस्टिक। अब जो genetic testing है उसके कुछ टाइप्स होते हैं, जिसमें पहला है प्री इम्प्लांटेशन जेनेटिक डायग्नोसिस, दूसरा है प्रीनेटल testing, तीसरा है न्यूबॉर्न स्क्रीनिंग, चौथा है कैरियर testing, पांचवा है प्रिडिक्टिव genetic testing, छठा है डायग्नोस्टिक testing, सातवां है फॉरेंसिक testing और आठवां है रिसर्च testing. तो आज हमने पढ़ा genetic testing की डेफिनेशन के बारे में, उसके पर्पसेस के बारे में, और आज हमने एनालिस्ट किया उसके टाइप्स को। नेक्स्ट पार्ट में हम इसके टाइप्स को एक्सप्लेन करेंगे और इसके बेनिफिट्स के बारे में बताएंगे। तो नेक्स्ट पार्ट ज़रूर देखना। इसके नेक्स्ट पार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नर्सिंग के किसी भी टॉपिक को पढ़ने के लिए कमेंट करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, ताकि आपकी भलाई के साथ उनकी भी भलाई हो सके। एक थॉट है जो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ कि success is possible only when we have a commitment to action. यानी सक्सेस पॉसिबल है अगर आप उस काम को करने का कमिटमेंट कर लो। तो पढ़े जाओ और बढ़े जाओ और अपनी लाइफ में सक्सेसफुल बने जाओ। Thank you.